इसकी तारिक में जो हसाब से हमारी खेती है, जिस हसाब से chemical use हो रहे हैं, ये सारी चीज़े हमारे लिए घातक परिणाम में तब्दील हो रही हैं, जो हमें chronic disease की तरफ ले जा रही है, आपको एक चीज़ समझने होगी कि आज की जो industrial farming है, वो completely pesticides, herbicides, fertilizers, growth factors, एक बड़ा population का demand है उनको fulfill करना पड़ता है, उनके उपर भी target है, उनके उपर भी pressure है, आपको एक समझने होगा कि जो हमारी factory farming, जो साब से आज पशु पक्षी हैं, जो साब से उनको अनाज दिया जा रहा है, जो साब से उनको खान पन दिया जा रहा है, उनको खाना है घास, जैसे cow को, गाई क खाना है घास, और उनको दे रहे हैं हम लोग कौन, और ये सारी चीज़े क्या करने वाला है, ये इनको completely a different food में तबदीर हो जाता है, और ये सारी चीज़े हमारे ले काफी खाते पड़ने हमें तबदीर हो जाते हैं, तो आप एक case study बताता हूँ, आपके ताह मैं share करना पस होता है, जब लोने उनका diet बदला और completely उनने एक नए इनसान, एक नए रूप में मिला उनको, क्योंकि ये खान पान के वज़े से इनका ये सारा behavior था, आज की तारी में हमारे जो बच्चे हैं, वो ADHD का शिकार है, ये क्या होता है, ये basically cognitive strength है, attention नहीं दे सकते हैं, इनको healthy बनाता है, तो आज की तारीक में हमें omega 6 की जगा पे omega 3 चाहिए, हमें glutathion चाहिए, हमें probiotic चाहिए, हमें glutathion का बहुत important requirement हमारे amino acids के build-up के लिए और ये सारी nutrition काफी आपके लिए मदगतार होते हैं, हमें अच्छा खाना चाहिए, हमें olive oil चाहिए, हमें complete quality nutrition चाहिए, इस सा उपसे important है, वो ही important है कि कौन आपको वो चीजे दे रहा है, और वो चीज कहां से उक्के आ रहे हैं, वो सारी चीजों को आप study करो, वो ही जबी वो चीज आपको लगती के शुद्ध है, प्योर है, जबी उनका seven करो, वो ही आपके लिए पहतर है